तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि साफशन ने सुप्रीम की उपर अपना एक अटेक कर दिया था जिसकी वैसे यहाँ पर चारोतर धुआई-धुआ हो जाता है तब लेकी क्याता है कि साफशन रेडी हो जाओ क्यूंकि मुझे उस आदमी में कुछ आजी पावर्स हो रही है और अब यह सुप्रीम साफशन से क्याता है कि वाकवे में तुम फिजिकल सुप्रीम लॉड ही हो और चुकि अब तुम मुझे यहाँ से भागने नहीं दोगे इसलिए मजबूरन मुझे तुमसे फाइट करना ही होगा और चुकि पिछली बार तुमने लिएनफी है और फिर यह सुप्रीम हसती ही क्याता है कि मुझे नहीं पता कि तुम जिंदा कैसे बचे मगर आप तुम वह वाले फिजिकल सुप्रीम लॉड नहीं रहे जिसके बस नाम से पूरा नोरिलम कापा करता था तुमारी करेंट कलिवेसन अभी इतनी ज्यादा वीक है कि तुम अपने maximum power का भी use करके मेरे body के protection barrier को भी नहीं तोड़ पाओगे जिस पर आप इतना सुप्रीम भी अपने औरा को बहार निकालती हुए क्याता है कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं फिसकल सुप्रीम लॉड को फिर से अपने हाथ हो से मारूंगा जिस पर साफ्रीम इसके उ अपने प्लेस से हील भी नहीं पाता है और फिर अपने आप से क्याता है कि मुझे यकीन नहीं हो रहा कि यह परसन इतना ज्यादा पारफुल है तब यह सुप्रीम भी अप साफ्रीम को बिना कोई मौका दे सीधे इसके पास आके इसके बौड़ी में एक अटेक कर देता है जिसके वज़से साफ्रीम को बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है तब यह सुप्रीम कहाता है कि देखो यह है मेरी पावर जो आप तुमारे बौड़ी को बिल्कुल पूरी तरके से डिस्ट्रोई कर देगा क्योंकि इस टेक्निक में मेरा इंग्यान का पोईजन है जो तुमसे भी पावर फुल सुप्रीम को एक ही जटके में खत्म कर देता है इसलिए अब सांती समर जाव सो कॉल्ड फीजिकल सुप्रीम लौड जि जिसपर सावशन भी सच में कई टूड़ों में बठके मर जाता है तब यह सुप्रीम अप आगलों की तरह हसती भी क्याता है कि अब मुझे कोई भी नहीं रोक सकता और अब मुझे भी पूरे नौर रिलम में किसी गौड की तरह पूजा जाएगा जिसपर तब हम देखते ह आपी से रिबॉर्न हो जाता है तब यह देखते हैं यह सुप्रीम बहुत ही ज्यादा सोख होती ही कहता है कि यह तो लाइफ और देथ का टर्न है जो सिर्फ लिए फी ही यूज कर सकता है जिसपर सावशन स्माइल करते हैं सीधी इसकी और जपटा मारता है तब यह सुप्र आपल मारता है जिसकी वजьसे यहां पर एक धमागा होता है और इसके वात वी स्वraशन इस आदमी के गले को दबाती जाता है तब इस सुप्रीम योज सीधे अपने और आऊको निकाल लेता है जिसकी वज़से सावशन तोड़ा पीछे शड़ जाता है लेकिन इस बार साउचन फिर से अपने मूव के साथ इसके उपर अटेक करने के लिए बढ़ता है लेकिन ये सूरीम भी अपनी पाउस के यूज करके साउचन के अटेक को रूक लेता है और फिस साउचन से क्याता है जरूरिस के एक एंबर ने इससे कोई छास पावर दी है जिसी वज़ी से लगबग सुप्रीम लेवल के पीक लेवल पे पहुंच चुका है तब लेकी किया दा कि साफशन में फील कर सकता हूँगी इसके पास कोई ये स्ट्रेंज पावर है जो इसे तूरंदी बूश्ट कर रहा है इसे लिए अब इसका क्या करना ये तुम मुझे पे छोड़ दो जि बलैकी किसे बड़े मुब को केरेट करने के लिए अपने आस-पास बहुत सारी अनिर्जी को रिलीस करने लगता है जिसे देखर ये सूपरेम अपने मनें कmoi कैदाए कि ये डौगी तो साफशन से भी ज 안amment पाउर्फुल है तब बलैकी साफशन सी कैदा है कि क्या तूम मेरे और आप Blackie कितना क्या दे हैं हम देखते हैं कि स्पॉर्टल से एक और बहुत ही पाफुल थर्डाइ वुल्फ एंट्री मारता है जो देखने में Blackie से भी ज़्यादा डिंजर लग रहा था और इसे देखकर ये सुपरीम में बहुत ही ज़्यादा सौक हो जाता है तब साफशन कोई यूज करने की वज़े से कि स्पॉर्टल फॉर्म में हमारी हेल्प करनी के लिए आई है लेकिन चुकि अभी तक मैंने अपने मेक्समिन पावर से अचीव नहीं किया है इसे लिए ये मुव ज्यादा दिर तक नहीं ठीकेगा और अब ये सुप्रीम इस थर्डाइ वु इस पार ये सुप्रीम एक फॉर्मेशन को बनाते हैं इस अटेक से बचने को सिस करने लगता है लेकिन इस फुल्फ का ये अटेक इतना पावफुल था कि वो कुछी सेकेंड में इस फॉर्मेशन को तोड़ देता है तब ये सुप्रीम थोड़ा इंजर्ड होते हुए अप आव ये विल्फ भी हेमन के ठंडर को करेट करते है और भी सुप्रीम के उपर बरसा ही देता है जिसके बाद इस तंडर की वज़े से यहां पर एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है तब इस तंडर को देखते है विस आशन कहता कि बलैकि ऐसा ठंडर तों में अपने फीक ल लमगा वान आप दा बेस्ट फॉर्मेशन है जिसे के वल पीक लेवल के सुप्रीम ही ब्रेक कर सकते हैं जिस पर आवी दर हम इस सुप्रीम को देखते हैं जो कि स्टंडर की वज़े से चित्था हुगिया था और फिर ये सुप्रीम किसी तरह से उड़ती हुए क्या था कि और ये का कर ये फिर से उसी मैजिक वेपन का यूज़ करते हुए यहाँ पर फिर से एक बहुत बड़ी अनरजी को क्रेयेट करने लगता है जिसके प्रेसर को फील करते हुए ब्लेकी पूछता है कि साफशन इन ये क्या है तब सावशन कहाता है कि मेरे ख्याल से एर्थ और हेवन का कोई magic weapon है जिसपर ये सुपरीम बताता है कि दरसल ये 100 magic weapons में से एक है जिने एर्थ और हेवन की power को मिला कि एंसे अंटाइम में बनाया गया था और इसे मैं जो खुदे emperor ने gift किया है ताकि अगर कभी लिएन फी में ने सामने अशाना का जाए तो मैं इसकी help से उसे रोक सकूँ और अब लेकी के कहन उसारी बूल भी यहां से disappear हो जाता है जिस पर आप ये सुपरीम कहादा कि सावशन में जानता हूँ के बीच से कहता है कि इतनी भी क्या जल्दी है मैं तो अभी तक तुमसे ठीक से खेला भी नहीं जिस पर ये सुपरीम धोड़ा सोक होती है कि क्या तुम बच गए तब सावशन कहता है कि हां क्या तुमें कोई सक है जिस पर ये सुप्रीम क्याता है कि मैं अभी भी तुमसे नहीं डरता क्योंकि तुम्हें खत्म करने का मेरे पास एक और तरीका है और ये कि अगर ये सुप्रीम अब अपने मार्स सोल को बाहर निकाल लेता है और फिर साफशन से क्याता है कि देखो ये है मेरी true power जिसके बाद ये सुप्रीम अपने एक पाल मटे को साफशन की उपर करते ही भी कहता है कि चलो आजाओ मैं भी देखता हूँ कि आखिर तुम में कितना दम है तब इतना सुन्दे साफशन आफ फॉर में आते ही कहता है कि चलो मैं तुम्हें तुम्हारी उकाद दिखाता हूँ और ये कह अगर साफशन भी अब अपने मैक्सिमम पावर्स को अपेर कर लेता है जिसके बाद वो इस सुप्रीम की और बढ़ते ही कहता है कि चलो बदावां कि तुम किस तरह से मरना चाहोगे तब इस पावर को देखे ये सुप्रीम के अदाए कि ये तो टाइटन की पावर है इसका पावर्स को अपने सुप्रीम के अपने एविली डेच्ट फिष्ट के ग्रेवटी प्रेसर को बरसाना सुरू कर देता है जिसकी वैसे ये सुप्रीम अब खड़ा भी नहीं हो पाता है तब साफशन बहुत ही प्यार से इसके फेस पे एक और पइंच मारता है जिसकी वैसे कि सब्पूरा जब्रा ही हिल जाता है और फिर साफशन हेमिली डेच्ट फिष्ट के एक और फॉर्म काई यूज़ करता है और इस मुग को सीरे साथ मीर अट एक रटेक कर देता है जिसकी वैसे यहां पे अभी तक सबसे बड़ा धमाका होता है और जब सब कुछ सांथ होता तो हम देते हैं कि आदमी तो लगबाग अदमरा हो गया था तब सावचन इसी और देखते हुए एक और स्माइल देता है और फिर इसी साथ यह एपिसोड यहीं पे खत्म होता है